भक्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि कैसे आप कर सकते हैं किसी को भी अपने वश में। जी हाँ, आपको अगर किसी को भी अपने वश में करना है, उसका बस एक ही तरीका है, वो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो ध्यान से देखिए हमारे इस वीडियो को, क्योंकि इसमें आपको मिलेंगे कुछ ऐसे रोचक तथ्य, जी हाँ, जिससे कि आपको पता चलेगा कि जनरली हम किस तरह की गलती कर देते हैं और हमारा जो वशीकरण का जो उपाय है वो नहीं हो पाता है। आज मैं आपको बताती हूँ कि कैसे आप घर पर इस छोटे से तरीके से, मात्र एक इस तरीके से, यानी कि अपने हाथ पर naam likhkar आप कर सकते हैं किसी भी औरत को, किसी भी लड़की को अपने वश में। जी हाँ, तो आपको कोई भी एक पेन का इस्तेमाल करना है। कोशिश करें कि पेन जो है वो नीले रंग का हो। नीले रंग के पेन का इस्तेमाल करके आपको ये कार्य करना है। तो सबसे पहले आपको अपना हाथ लेना है और लेफ्ट हैंड में, अगर आप राइट हैंड से लिखते हैं तो आप लेफ्ट हैंड पर उस व्यक्ति का नाम लिखें जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं। आपको उसका नाम लिखना है यहाँ पर मा जी हाँ, और तो आपको बस करना क्या है कि आपको अपने हाथ पर लिखना है उस व्यक्ति का नाम। जी हाँ, नीले रंग के पेन से आपको लिखना है उस व्यक्ति का नाम जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं। और उसके बाद आपको इस तरह से आप उसका नाम लिख लीजिए। आप, मैं यहाँ पर नितिन नाम लिख रही हूँ। आप जिसे भी अपने वश में करना चाहते हैं, चाहे वो लड़की हो चाहे वो लड़का हो, इस तरह से आप उस व्यक्ति का नाम अपने हाथ पर लिख लीजिए। और आपको ये करना है कि ये नाम आपके हाथ पर 24 घंटे तक टिका रहना चाहिए, इसलिए थोड़ा डार्क करके आपको इसे लिखना है जिससे कि ये तुरंत ना मिट जाए। और अगर ये हल्का हो जाता है तो आप इसे दोबारा से डार्क कर सकते हैं। इस तरह से आपको नाम यहाँ पर लिख देना है। अब आपको अगला कार्य क्या करना है मैं आपको बता देती हूँ। अगला कार्य आपको ये करना है कि आपको इस मंत्र का उच्चारण करना है। ये मंत्र है ओम नमो भगवते। जी हाँ, मंत्र बहुत आसान है, आप चाहें तो इसे लिख भी सकते हैं। मैं आपको बता देती हूँ। आप ये मंत्र है ओम नमो भगवते नमः। इस मंत्र का उच्चारण करते जाना है आपको। दो दिन तक आपको इसका उच्चारण करना है, 108 108 बार। और आपके हाथ पर जिसे आप वश में करना चाहते हैं उसका नाम लिखना है। इस तरह से आप देखेंगे कि मात्र दो दिनों के अंदर अंदर वो व्यक्ति आपके वश में होगा जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं।
तो भक्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आप चाहते हैं कोई और समस्या का समाधान पाना तो आप हमारे नंबर पे कॉल कीजिए। अगर आप ये उपाय नहीं कर पा रहे हैं तो आप हमें कॉल करके भी ये उपाय करवा सकते हैं। तो आज का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद भक्तों। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए।